प्यारे बच्चों नमस्कार, आप सभी का हार्दिक स्वागत PKT educational update channel में। और जो चैनल पर पहली बार आए हैं उन सभी से रिक्वेस्ट है कि वे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि एजुकेशन से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट न्यूज़ आप सभी को टाइम पर मिल सके। स्टूडेंट्स, आज मैं यहाँ पर बताने जा रहा हूँ कि जो राष्ट्रीय मीन्स-कम-मेरिट छात्रवृत्ति हेतु चयन परीक्षा है कक्षा आठवीं के नियमित अध्ययनरत विद्यार्थियों के लिए आयोजित की जाती है, जिसमें बारह हज़ार रुपये स्कॉलरशिप मिलती है आपको आगे पढ़ाई के लिए। तो उसकी परीक्षा की यहाँ डेट आज घोषित हो गई है। तो जो भी गवर्नमेंट रिलेटेड स्कूल हैं, प्राइवेट स्कूल हैं या गवर्नमेंट स्कूल हैं या स्थानीय निकाय द्वारा संचालित विद्यालय हैं, उनके 2021-22 में कक्षा आठवीं में जो नियमित अध्ययनरत विद्यार्थी उनके लिए छात्रवृत्ति चयन परीक्षा के लिए यहाँ पर डेट जो है वो घोषित हो गई है गवर्नमेंट की तरफ से। तो क्या है पूरी डिटेल, पूरे वीडियो पर आप लोग बने रहिए। जो पाठ्यक्रम है वो कक्षा सातवीं आठवीं के समान होगा, कोई अलग से कोई स्पेशल पाठ्यक्रम नहीं है। और सफल विद्यार्थियों जो भी पास होंगे इस परीक्षा में उनको मिलेगी रुपये बारह हज़ार की वार्षिक छात्रवृत्ति। परीक्षा शुल्क इसमें कुछ नहीं है, फ्री रहेगा। आपको भरना फॉर्म सभी बच्चे फ्री में भर सकते हैं। परीक्षा का माध्यम आप लोग हिंदी अथवा अंग्रेजी ले सकते हैं। निःशुल्क जो ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की तिथि तीन जनवरी से स्टार्ट होगा दो हज़ार बाईस से, और आखिरी तारीख इसकी जो है अंतिम तिथि वो बाईस जनवरी रहेगी। परीक्षा अठारह फरवरी को आयोजित की जाएगी। तो यहाँ पर आप पूरी डिटेल देख, देख सकते हैं। स्कूल शिक्षा विभाग, राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद द्वारा जो विज्ञापन दिया गया उसमें आप लोग देख सकते हैं कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय नई दिल्ली द्वारा आर्थिक रूप से कमजोर प्रतिभाशाली विद्यार्थियों के लिए राष्ट्रीय मीन्स-कम-मेरिट छात्रवृत्ति योजना वर्ष दो हज़ार आठ से प्रारंभ की गई है। मध्य प्रदेश राज्य के लिए निर्धारित छात्रवृत्तियों हेतु चयन परीक्षा दो हज़ार इक्कीस बाईस दिनांक अठारह फरवरी को आयोजित की जा रही है। चयनित विद्यार्थियों को प्रतिवर्ष प्रति विद्यार्थी रुपये बारह हज़ार रुपये मिलते हैं। कक्षा नौवीं से बारहवीं तक छात्रवृत्ति दी जाती है। नियमित छात्रवृत्ति हेतु कक्षा नौवीं एवं ग्यारहवीं में न्यूनतम पचपन प्रतिशत एवं दसवीं में न्यूनतम साठ प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य है। ये भी आप लोग ध्यान रखिएगा। यदि ये नहीं आते हैं तो आपको स्कॉलरशिप नहीं मिल पाएगी। तो प्रतिभाशाली स्टूडेंट होना भी जरूरी है इस स्कॉलरशिप के लिए। ये छात्रवृत्ति केवल शासकीय अनुदान प्राप्त एवं स्थानीय निकायों निकायों के विद्यालयों में अध्ययनरत नियमित विद्यार्थियों के लिए है। पात्रता हम यहाँ पर देखें कि मध्य प्रदेश राज्य में गवर्नमेंट या प्राइवेट स्कूल के स्टूडेंट जो कक्षा आठ में इस साल दो हज़ार इक्कीस बाईस में अध्ययनरत हैं वो इस परीक्षा को दे सकते हैं। परंतु ऐसे छात्र पात्र नहीं होंगे जिनके सातवीं में सी ग्रेड प्राप्त हुआ हो या जिनकी वार्षिक आय जिनके पेरेंट्स की एक लाख पचास हज़ार रुपये से अधिक होगी, वो इसमें फॉर्म नहीं भर सकते हैं। पाठ्यक्रम इसका कोई निर्धारित पाठ्यक्रम नहीं है परीक्षा का। सातवीं और आठवीं लेवल के प्रश्न यहाँ पूछे जाएंगे। परीक्षा शुल्क कुछ नहीं है, फ्री है आप सभी के लिए। परीक्षा का माध्यम हिंदी और अंग्रेजी होगा।
और कोटा इसमें अनुसूचित जाति, जनजाति और निःशक्त विद्यार्थियों के लिए जिलेवार आरक्षण का प्रावधान भी रहेगा। तो ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की तिथि तीन जनवरी है, अंतिम तिथि बाईस जनवरी रहेगी। अठारह तारीख रविवार को इसका जो है वो परीक्षा दिनांक व दिन रहेगा। और परीक्षा का समय दस पैंतालीस से बारह तीस तक एम ए टी जो मेट होता है वो पेपर का है, और बारह तीस से दो पंद्रह तक सेट एस ए टी जो होता है। आ, मेट मतलब मानसिक योग्यता परीक्षण आपका होता है, नब्बे मिनट का इसमें समय रहेगा। कुल प्रश्नों की संख्या यहाँ पर नब्बे रहेगी, एक मिनट हर एक प्रश्न के लिए रहेगा। सामान्य वर्ग को कम से कम चालीस परसेंट अर्थात बहत्तर अंक लाना जरूरी है परीक्षा में। वहीं जो रिजर्वेशन कोटे में हैं उन स्टूडेंट्स को बत्तीस परसेंट अर्थात अट्ठावन अंक लाना जरूरी रहेगा। जो शैक्षिक योग्यता परीक्षण है एस ए टी सेट जो होता है वो भी नब्बे मिनट का रहेगा, उसमें भी नब्बे नब्बे प्रश्न रहेंगे। दोनों को मिलाकर आपको इतने परसेंट लाना होगा पास के लिए। दोनों प्रश्न पत्रों के बीच विद्यार्थी को परीक्षा कक्ष छोड़ने की अनुमति नहीं होगी, ये भी आप ध्यान रखिएगा। मानसिक योग्यता के अंतर्गत कुल नब्बे प्रश्नों में से प्रश्न समाजता, वर्गीकरण, श्रृंखला, आकृति, अवबोधन, छुपी हुई आकृतियाँ, इस टाइप के प्रश्न रहेंगे। और शैक्षिक योग्यता के अंतर्गत कुल नब्बे प्रश्न में से पैंतीस प्रश्न विज्ञान के, छत्तीस प्रश्न सामाजिक विज्ञान के तथा गणित विषय के बीस प्रश्न होंगे। आवेदन की प्रक्रिया एवं प्रवेश पत्र की प्राप्ति जो है वो आवेदन केवल ऑनलाइन ही स्वीकार किए जाएंगे। किसी प्रकार का मैनुअल अथवा डाक द्वारा भेजे गए आवेदन पत्र स्वीकार नहीं किए जाएंगे। आवेदन पत्र की हार्ड कॉपी एमपी ऑनलाइन के अधिकृत कियोस्क केंद्र से या एमपी ऑनलाइन की वेबसाइट पर प्राप्त होगी। फिलो भारत का सबसे उभरता हुआ ऐप जिसे काफ़ी स्टूडेंट पसंद कर रहे हैं। आपके कोई क्वेश्चन हो, डाउट हो, कोई कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो रहा हो जे डबल ई या आई I T level का या नीट लेवल का, तो आप ट्वेंटी फोर सेवन आवर्स में कभी भी आप पूछ सकते हैं हमारे एक्सपर्ट से। आप जो भी सवाल पूछना चाहें उसकी फ़ोटो खींचकर आप सीधे भेज सकते हो, लाइव वीडियो के माध्यम से भी सवाल को पूछ सकते हैं। बहुत इजी स्टेप में आप इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक दी, आप वहां से डाउनलोड करें या गूगल पे प्ले स्टोर से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो बहुत ही आसान है यहाँ पर किसी भी सवाल को पूछना। कक्षा छठवीं से लेके बारहवीं तक हमारे काफ़ी अच्छे एक्सपर्ट हैं और जो लाइव आपके आंसर देंगे।
आपके क्वेश्चन में आप कहना चाहते हैं कि बल्ब की पावर कितनी है अगर बल्ब जो है वो 220 वोल्टेज पर ऑपरेट हो रहा है, राइट। इस बैटरी का जो वोल्टेज है वो आपको गिवन है 220। तो ये आपको सिंपल रिलेशन हो गया यहाँ पर। अब अगर
तो ये बाकी डिटेल्स है जो फॉर्म भरने के लिए रहेगी। मैंने जो महत्वपूर्ण निर्देश है वो आपको बता दिया। और परीक्षा प्रारंभ होने से तीस मिनट पूर्व आपको परीक्षा केंद्र पहुंचना है। तो ये पूरी डिटेल, सभी प्रश्न वस्तुनिष्ठ प्रकार के होंगे, कोई ऋणात्मक अंक नहीं है, नेगेटिव मार्केट मार्किंग नहीं है। उत्तर सीट परीक्षा उपरांत पर्यवेक्षक के पास अनिवार्य रूप से जमा करने होंगे।
परीक्षा हाल में आप लोगों को प्रवेश पत्र, केवल काला नीला बॉल पेन ये ले जाना है और नियम पुस्तिका में उपलब्ध है बाकी सभी जानकारी जिसको आप एमपी ऑनलाइन की वेबसाइट से प्राप्त कर सकते हैं। तो कुल डिटेल यही है स्टूडेंट्स की जो आठवीं में स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं उन लोगों के लिए राष्ट्रीय मीन्स-कम-मेरिट छात्रवृत्ति चयन परीक्षा है। परीक्षा शुल्क कुछ नहीं बना, तो सभी स्टूडेंट को जो इस कैटेगरी में आ रहे हैं उनको ज़रूर एग्जाम देना चाहिए। बारह हज़ार रुपये वार्षिक छात्रवृत्ति के लिए परीक्षा अठारह फरवरी को होगी, सरल ही होती है, थोड़ा सा आपको उसका स्तर है तो परीक्षा जो है उसके स्तर के हिसाब से आपको तैयारी करनी रहेगी। तो मेन डिटेल मैंने आपको यहाँ बता दी, आगे जो भी अपडेट आती है फिर मैं इस चैनल पर लेकर आता हूँ। चैनल से जुड़े रहिए। Thank you, thank you so much.